नमस्कार मित्रों, जय मौर्यवंश, जय भारत। आज चाणक्य जी के नीतियों के बारे में हम कुछ जानेंगे और बताएँगे, संस्कृत के साथ साथ हिंदी अनुवाद भी बताएँगे। तो इस वीडियो को मिस ना करें, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सब तक यह जानकारी पहुँच सके। चलिए हम शुरू करते हैं। गते शोको ना कर्तव्यो भविष्यम नैव चिंतयेत, वर्तमानेन कालेन परवंतते विच्छड़ाः। इसका पूरा अर्थ हम बताएँगे। हालाँकि कुछ लोग कहते हैं सही नहीं है, लेकिन फिर भी आप ध्यान से सुनिए, चिंतन कीजिए, फिर निर्णय कीजिए क्या सही क्या गलत। इसका जो भी मैंने संस्कृत आपको बताया उसका हिंदी सुनिए। जो बातें बीत चुकी हैं उन पर शोक नहीं करनी चाहिए और भविष्य की चिंता नहीं करनी चाहिए। बुद्धिमान व्यक्ति समय के अनुसार कार्य में लगे रहते हैं। यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया है। उनका मानना है कि व्यक्ति को चाहिए कि वह बीती हुई बातों पर शोक करने में व्यर्थ समय ना गंवाए। उसे इस बात की भी चिंता नहीं करनी चाहिए कि आगे क्या होने वाला है। अतीत हाथ से निकल गए जग गया चुका है, है ना? अतीत हाथ से निकल गया चुका है, भविष्य की केवल कल्पना की जा सकती है। इसलिए बुद्धिमान व्यक्ति को वर्तमान स्थितियों के अनुरूप अपने काम में लगे रहना चाहिए। इससे बीते काल में हुई भूलों को ठीक किया जा सकता है और आने वाले कल को उत्तम आधार दिया जा सकता है। स्वभावेन ही तुष्यन्ति देवा सत्पुरुषा पिता ज्ञातयः स्नान पापाभ्याम वाक्य दानेन पंडिता। इसका अर्थ है, देवता सज्जन और पिता स्वभाव से संतुष्ट होते हैं। बंधु बांधव अच्छे खान पान से, जबकि विवेकशील मधुर भाषण से ही प्रसन्न हो जाते हैं। यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया है। उनके अनुसार देवता सज्जन व्यक्ति और पिता केवल व्यक्ति के स्वभाव से ही प्रसन्न हो जाते हैं। रिश्तेदार बंधु बांधव अच्छे खान पान से खुश रहते हैं, अर्थात यदि उनकी खान पान से अवभगत की जाए तो वे प्रसन्न रहते हैं और विद्वान मीठी बातों से ही प्रसन्न रहते हैं। अहो बत विचित्राणि चरित्राणि महात्मानं लक्ष्मीं तृणाय मन्यन्ते तद्भारेण नमन्ति च। इसका अर्थ है, महात्माओं और सज्जनों का चरित्र बड़ा विचित्र होता है। वे धन को तिनके के समान समझते हैं, परंतु तब उनके भार से वह झुक जाते हैं, अर्थात विनम्र बन जाते हैं जब वह आता है।
यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया है। उनके अनुसार सज्जन धन को तिनके के समान अर्थात अर्थहीन समझते हैं, परंतु यदि इनके पास धन आ जाए तो वे और भी नम्र हो जाते हैं, अर्थात धन के आने पर भी उन्हें अभिमान नहीं होता। वे उसी प्रकार से झुक जाते हैं जिस प्रकार फलों से लदे हुए वृक्ष की टहनियाँ नम्र हो जाती हैं। यस्य स्नेहो भयं तस्य स्नेहो दुःखस्य भाजनम स्नेह मूलानि दुखानि तानि त्यक्त्वा वसेत् सुखम। इसका अर्थ है, यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया है। उनका कहना है कि जिसका किसी के प्रति स्नेह अथवा प्रेम होता है उसी से उसको भय भी होता है। स्नेह अथवा प्रेम ही दुख का आधार है। स्नेह ही सारे दुखों का मूल कारण है। इसलिए उन स्नेह बंधनों को त्याग कर सुखपूर्वक रहने का प्रयत्न करना चाहिए। राज्ञि धर्माणि धर्मनिष्ठा पापे पापाः समे समा। राजान मुरोन्तते यथा राजा तथा प्रजा। इसका अर्थ है श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया है। उनका कहना है कि राजा के धर्मात्मा होने पर प्रजा भी धार्मिक आचरण करती है। राजा के पापी होने पर प्रजा भी पाप में लग जाती है। राजा के उदासीन और राजा उदासीन रहता है तो प्रजा भी उदासीन रहने लगती है, क्योंकि प्रजा वैसा ही आचरण करती है जैसा राजा करता है। जीवंतम मृतवन्मन्ये देहिनम धर्मवर्जितम मृतो धर्मेण संयुक्तो दीर्घजीवी न संशय। इसका अर्थ यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया है। उनका मानना है कि मैं धर्म से रहित अधर्मी व्यक्ति को जीवित रहने पर भी मरे हुए के समान समझता हूँ, जबकि धर्मयुक्त मनुष्य मृत्यु के बाद भी जीवित रहता है। इस बात में किसी प्रकार का संदेह नहीं है। भाव यह है कि मृत्यु के बाद धार्मिक व्यक्ति के जीने का अर्थ यह है कि वे व्यक्ति की कीर्ति, उसका यश उसके अच्छे कार्यों के कारण अमर रहते हैं। अधार्मिक व्यक्ति तो जीवित रहता हुआ भी मरे के समान है, क्योंकि ना तो कोई उसे पूछता है और ना ही उसका समाज में कोई सम्मान है। धर्मार्थ कामोक्षाणाम यस्यैव को अपि न विद्यते अजागलस्तनस्यैव तस्य जन्म निरर्थकम। इसका अर्थ यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया। उनका कहना है कि जिस व्यक्ति के पास धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष इन चारों में से एक भी चीज नहीं है उस तो उसका जन्म बकरी के गले में लटकने हुए स्तनों के समान निरर्थक होता है।
दह्यमानां सुतीव्रेण नीचाः परयशो अग्निना असौस्तास्पदं गंतुम ततो निंदाम प्रकुर्वते। नीच मनुष्य दूसरे व्यक्ति के यश को बढ़ता हुआ देखकर उसकी यश रूपी कीर्ति से जलते हैं और जब उस पद को प्राप्त करने में असमर्थ रहते हैं, तब उस व्यक्ति की निंदा करने लगते हैं। यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया है। उनका कहना है कि दृष्टि व्यक्ति दूसरे मतलब दुष्ट व्यक्ति दूसरे की तरक्की को देखकर उससे जलन करने लगता है, उसकी कीर्ति रूपी आग उन्हें जलाती रहती है। जब वे उस कीर्ति को प्राप्त करने में असमर्थ रहता है तो उस व्यक्ति की निंदा करने लगता है। मित्रों, ऐसे बहुत सी चीज़ हैं जो मनन और चिंतन योग्य हैं। बंधाय विषयाय असक्तम मुक्तय निर्विषयम मन मन एव मनुष्याणाम कारणम बंध मोक्षयो। यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से ही लिया गया है और जितना भी मैं सुना रहा हूँ तेरहवें अध्याय से। उनके अनुसार मनुष्य अपने विचारों के कारण ही अपने आप को बंधनों में फंसा हुआ मानता है और अपने विचारों के कारण ही अपने आप को बंधनों से मुक्त समझता है। विषय वासनाएँ ही मनुष्य के बंधन के कारण हैं और विषय वासनाओं से मुक्त होकर ही मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। देहाभिमाने गलिते विज्ञाते परमात्मनि यत्र यत्र मनो यति तत्र तत्र समाध्य। यह श्लोक चाणक्य नीति के तेरहवें अध्याय से लिया गया है। उनके अनुसार अपने शरीर के अभिमान से नष्ट हो जाने पर, अपने आप को परमात्मा से युक्त जान लेने पर जहाँ जहाँ जाता है वहाँ वहाँ ही उसे समाधि से युक्त समझना चाहिए। भाव यह है कि मनुष्य की आत्मा और देह दोनों अलग है। जब व्यक्ति को इस बात का ज्ञान हो जाता है, तब उसका शरीर संबंधी अभिमान नष्ट हो जाता है। यही उसकी समाधि अवस्था है। ये सब चाणक्य नीति के अनुसार ही बताई जा रही है। मित्रों, और इस प्रकार का जो मैसेज होता है, इस प्रकार का संदेश होता है, हमारे जो जौनपुर के जिला अध्यक्ष हैं सुरेश सिंह मौर्य जी, वो बहुत प्रचारित प्रसारित कर रहे हैं चाणक्य नीति को। इसके लिए मैं उनको धन्यवाद देना चाहूँगा और आभार व्यक्त करना चाहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सत्यमेव जयते, जय जय भारत, जय मौर्य वंश, अखंड भारत।